हाय फ्रेंड्स, welcome back. आपका अपने चैनल Food Incharge में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए राजस्थान की प्रसिद्ध डिश dal bati churma की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान। आज ट्रिक मैंने आपको इस वीडियो में बताया है फ्रेंड्स, तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच करें। वैसे तो dal bati churma जनरली कोयलों पे बनती है या फिर गोईठे के उपले पे बनाई जाती है, लेकिन हम इसे आज बनाएंगे गैस के ऊपर। इसके लिए हमने ले लिया है चने की दाल। तो ये एक कटोरी तकरीबन थ्री टेबल स्पून के करीब है फ्रेंड्स। साथ ही हम लेंगे मसूर की दाल, ये भी हमने एक कटोरी ली है। एक कटोरी ही हमने मूंग की दाल ली है और एक कटोरी ही हमने ली है हरे छिलके वाली दाल। तो आज हम इन चारों दालों को मिलाकर बनाएंगे। आप अपने मनपसंद की और भी कुछ दालें ले सकते हैं। ट्रेडिशनली ये मूंग और चने की दाल से ही बन जाते हैं। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छी तरह से धो लेना है। आज हम दाल को सोक नहीं करेंगे, हम इंस्टेंट ही बनाएंगे फ्रेंड्स। तो इसे मैंने तुरंत धोकर इसे हमने कुकर में डाल दिया है और ये आधे प्याज को हमने दो फाँकों में काट कर डाल दिया है और ये एक टमाटर हमने हाफली करके डाल दिया है फ्रेंड्स। और अब हम इसमें डेढ़ कप के करीब डाल रहे हैं पानी और ये आधी चम्मच हमने इसमें डाल दिया है हल्दी का पाउडर, एक चम्मच हमने शुद्ध देसी घी डाल दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे नमक। आधे चम्मच हमने लहसुन के पेस्ट डाले हैं। यहाँ पर आप लहसुन को क्रश करके भी डाल सकते हैं, इससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसे गैस के ऊपर चढ़ा देंगे और इससे तकरीबन हम दो से तीन सीटी होने तक पकाएंगे। उसके बाद हम इसे एक मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे। हमारी दालें जब तक पक रही हैं, चलिए हम चलते हैं बाटी की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है डेढ़ कप गेहूं का आटा। जनरली जो बाटी तैयार की जाती है फ्रेंड्स, वो थोड़े से मोटे आटे होते हैं। तो इसके लिए हम ए, क्या करेंगे कि यहाँ पे सूजी का इस्तेमाल करेंगे। तो ये हमने हाफ कप सूजी लिया है ताकि हमारी बाटी जो है वो काफ़ी अच्छी सी बने, क्योंकि हम इसे नॉर्मल रोटी के आटे से बना रहे हैं। यहाँ पे हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और ये हमने आधी चम्मच अजवाइन ले लिया और इसे आप क्रश करके लें, इससे बाटी में बहुत ही अच्छा सा एरोमा आता है। और साथ ही हमने इसमें एक पिंच के करीब खाने वाला सोडा डाल दिया है। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। आप यहाँ पे शुद्ध देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे भी बाटी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये तकरीबन हमने एक कटोरी का इस्तेमाल किया है और अब हम इसे अच्छी तरह से दोनों हाथों से मैश कर लेंगे। और ये देख सकते हैं आप, बाटी के जो हमने आटे लगाने हैं उसका जो मून हमने डाला था फ्रेंड्स वो अच्छी तरह से बंध रहा है। तो बस इसी तरह का हमें चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एक टाइट डो लगा लेंगे। हमें इसका डो डो लगाना है, वो बिल्कुल टाइट लगाना है ताकि हमारी बाटी अच्छी तरह से बने। तो थोड़ा थोड़ा सा आप इसमें पानी ऐड करते जाएं और इसके अच्छी तरह से मसल मसल कर आप इसके डो तैयार कर लें फ्रेंड, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। तो ये देख सकते हैं टोटल हमने यहाँ पर डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है इस डो को तैयार करने के लिए। अब मैं थोड़े से हाथ के ऊपर तेल लगाकर इसे अच्छी तरह से चिकना कर ले रही हूँ और इसे हम साइड में रख देते हैं। पहले हम दाल देख लेते हैं। ये हमारी दालें जो हमने चढ़ाई थी पकने के लिए वो पक चुकी हैं। इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम चला लेते हैं। इसकी थिकनेस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो अभी हम इसे साइड में रखते हैं और जो हमने डो लगाया था उस डो को देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो इसे हम थोड़ा सा और हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद हम इसकी बनाएंगे बाटियाँ। तो ये देख सकते हैं हमारे आटों का जो डो है वो कितना ज़्यादा टाइट है। बस इसी तरह का हमें चाहिए। आप इस बात पे ख़ास ध्यान दें तो आपकी बाटी काफ़ी अच्छी बनेगी। और इस तरह से जिस तरह से हम स्टफिंग बनाते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह से हमें लोइयों को होल बना देना है और इसे इसी तरह से हमें इसे इसके मुंह को बंद कर देना है ताकि जो अंदर का पोर्शन हो वो थोड़ा पतला हो जाए और हमारी बाटियां परफेक्टली पक सकें, अंदर से कच्ची ना रहें। बस यही कारण होता है फ्रेंड्स इस तरह से बाटियां बनाने की। तो ये आप देख सकते हैं, आप हमने दूसरी बाटी भी आपको बनाकर इसी तरह से दिखला दी है और इसी तरह से सभी बाटियों को हम बना लेंगे। इस तरह से आप बाटी बनाएंगे तो आपकी बाटी कभी कच्ची नहीं रहेगी और बिल्कुल परफेक्ट सीख कर निकलेगी। तो ये हमने सभी बाटियों को बना लिया है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस के ऊपर हमने अपम मेकर चढ़ा दिया है क्योंकि आज हम अपम मेकर में ही बाटी बनाएंगे। और ये देख सकते हैं आप, हमने इसमें थोड़े-थोड़े से देसी घी डाल दिए हैं। इससे आप बाटी जो बनाएंगे वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही लजीज बनती है फ्रेंड्स। जो खाएगा बस तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएगा। तो मैं सारी बाटियों को इसी तरह से अपम मेकर में डाल दे रही हूँ। आज मैं आपको दो चीज़ों में बाटी बनाने के लिए बताऊँगी। तो ये देख सकते हैं कुछ बाटी हमने जो है वो सिंपल ही डाल दी है और कुछ बाटियों को हमने इस तरह से नाइफ़ की मदद से कट लगा दिया है ताकि इसमें अच्छा सा डिज़ाइन बन जाए और ये देखने में खूबसूरत लगे। तो स्लो मीडियम फ्लेम पर आप इसी तरह से बाटियों को सेक लें, जिस तरह से मैं सेक रही हूँ, उलट कर पलट कर आपकी बाटी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो दूसरी साइड इधर हमने गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें डाल दिया है तेल। तेल हमारा स्लो मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। हमें बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं करना है और जो बाटियाँ बाकी बची थी ना वो बाटियों को हम तेल में डाल देंगे और इसे भी हम स्लो मीडियम फ्लेम पर ही अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। आज मैंने आपको दो चीज़ों में बाटियाँ बनाना बताई हैं। इसमें से आप कोई भी तरीका अपना सकते हैं, या तो आप फ्राई कर लें, नहीं तो आप अपम मेकर में बना लें।
तो दोनों ही तरह से बाटियाँ बहुत ही अच्छी बनती हैं, बहुत ही टेस्टी बनती हैं और आप इसे स्लो मीडियम फ्लेम पर ही बनाएं ताकि बाटियाँ जो हैं वो अच्छी तरह से अंदर तक पक जाए और इसे गोल्डन ब्राउन होने के बाद ही हम इसे निकालेंगे। तो इधर की बाटियाँ जब तक हमारी पक रही है, हम चलते हैं अपम मेकर वाली बाटियाँ देख सक-, देख लेते हैं। तो ये देख सकते हैं कि हमारी जो बाटियाँ हैं वो अच्छी गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं और कुछ ही बाटियाँ अभी बाकी हैं। तो इसे जो जो हम पक गई है फ्रेंड्स वो हम आपको निकाल कर दिखला दे रहे हैं। तो इस तरह से हम सभी बाटियों को बना लेंगे और फिर अब हम इसे निकाल लेंगे। तो आप सभी बाटियों को इसी तरह से बना लीजिएगा फ्रेंड, जिस तरह से मैंने बनाया है। और अगर आपके पास अपम मेकर नहीं है तो आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कढ़ाई वाली बाटियाँ भी जो हैं वो हम, वो हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी हैं और देखने में कितने ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, सभी को पसंद आएंगी अगर आप इस तरह से बनाएंगे। तो चलिए अब हम दाल में लगा लेते हैं तड़का। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल भी डाल दिया है। तेल हमारा हल्का गर्म हो चुका है और इसमें हमने दो लाल मिर्च डाल दिए हैं, आधी चम्मच हमने जीरे के डाल दिए हैं। यहाँ पे हमने एक प्याज को बारीक चॉप करके ले लिया है फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल तरीका से मैंने आपको बाटी बनाने के लिए बताया है, जिसे कोई भी बना सकता है, बस घर में रखे सामानों से। यहाँ पे हमने आधी चम्मच अदरक का पेस्ट डाला है। यहाँ पे आप अदरक को ग्रेटर से ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आधी चम्मच हमने डाल दिया है हल्दी का पाउडर, आधी चम्मच धनिया का पाउडर हमने डाल दिया है फ्रेंड्स। ये आधी छोटी चम्मच हमने ले लिया है लाल मिर्च पाउडर। और अब हम यहाँ पे ले रहे हैं आधी छोटी चम्मच से भी कम गरम मसाले का पाउडर और ये बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। अब हम इन सभी मसालों को थोड़ा सा भून लेते हैं। मसाले हमारे भुना चुके हैं।
एक टमाटर को हमने चॉप करके ले लेना है और अब हम इन सभी चीज़ों को मिलाकर अच्छी तरह से भून लेते हैं। टमाटर हमारे थोड़े से पक गए हैं, सीज चुके हैं। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमने जो दाल बनाकर रखी थी उस दाल को अब हम इसमें डाल लेंगे, क्योंकि मसाले हमारे अच्छी तरह से भुना चुके हैं। और यहाँ पे आप दाल की थिकनेस अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आपको दाल ठीक अच्छा लगता है आप उतना ही रखें फ्रेंड्स। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, हमारे जो दाल है वो काफ़ी अच्छे बने हैं। हमने इसमें कोई अलग से तड़का वगैरह भी नहीं लगाया है। और इसमें आप नमक अपने हिसाब से देख लीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि हमने नमक पहले भी डाला है। और इसे हम अच्छी तरह से चला लेने के बाद हमने इसमें थोड़े से धनिया की पत्ती डाल दी है और इसे हम फिर से चला लेते हैं। अब हम इसे एक बॉयल होने देंगे और फिर हमारी दाल जो है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं इसमें एक बॉयल आ चुकी है, हमारी दाल बनकर रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे ढक दे रही हूँ, गैस के फ्लेम को बंद कर दे रही हूँ। और अब हम चलते हैं दूसरी तरफ चूरमा बनाने के लिए। तो जो हमने बाटी बनाकर रखी थी, बाटी को आप ठंडा कर लें और ठंडा करने के बाद आप इसे इस तरह से तोड़ लें और तोड़ने के बाद हम क्या करेंगे कि इसे एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डालेंगे और डालकर इसका एक हम अच्छा सा दरदरा ओट्स टाइप का हम इसे पीस लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह का दरदरा, आप इसे ठंडा करने के बाद ही पीसें।
तो हम यहाँ पे चूरमे को दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि हम इसमें बाकी चीज़ें डाल सकें। तो ये आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे one tablespoon and half tablespoon coconut powder. साथ ही हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच ही चीनी के। इससे हमारे चूरमे जो हैं वो बहुत ही अच्छे बनते हैं, थोड़े से मीठे मीठे से ही चूरमे होते हैं फ्रेंड्स। और इसे हम थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच छोटी इलायची के पाउडर। इससे हमारे चूरमे में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। आप इस तरह से चूरमा बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। इसे हम थोड़ा सा चला लेते हैं। चूरमा आप इस तरह से भी खा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़े से नट्स का इस्तेमाल किया है ताकि हमारे जो चूरमे बने वो और भी ज़्यादा रिच हो जाएं। तो मैंने थोड़े से बादाम और थोड़े से किशमिश डाल दिए हैं। तो ये देख सकते हैं अब ये कितने देखने में भी खूबसूरत लग रहे हैं और खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मुझे तो अब बहुत ज़ोरों की लगी है भूख, तो मैं इसे कर लेती हूँ सर्व। और ये मैंने ले लिए हैं बाटी, दाल और ये चूरमे, और साथ में मैंने नींबू और ये हमने हरी मिर्च ली है। साथ में हमने ले लिया है प्याज। ओए होए, क्या मज़ा आने वाला है आज dal bati churma खा करके। तो आप भी इस तरह से dal bati churma बनाएं और इन्जॉय करें। ये देख सकते हैं हमारी बाटी अंदर से कितनी सॉफ्ट और ऊपर से बिल्कुल कुरकुरी सी बनी है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें फ्रेंड्स। बेल आइकन ज़रूर से दबा दें ताकि मेरी इसी तरह की नई नई रेसिपी आपको मिलती रहे और आप इसे वॉच करें और इन्जॉय कर सकें। टेक केयर, बाय बाय, फिर मिलेंगे।